तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे बीए 3rd सेमेस्टर के सोशियोलॉजी यानी कि समाजशास्त्र के पूरे के पूरे मॉडल पेपर, क्वेश्चन पेपर के बारे में। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है। जिन जिन भी यूनिवर्सिटी व कॉलेज में आने वाले दिनों में परीक्षाएँ लगी हैं सोशियोलॉजी यानी कि समाजशास्त्र की, उनको कंप्लीट वीडियो ज़रूर देखनी चाहिए। कई सारे फ़ायदे होंगे, ठीक है। मैं गारंटी दे रहा हूँ, अगर आप वीडियो कंप्लीट देखेंगे तो बहुत सारे हेल्प मिलेगी, ठीक है। सबसे पहले तो आपको पता चल जाए कि भैया जो पेपर आता है सोशियोलॉजी का मॉडल पेपर आता है 3rd सेमेस्टर, वो किस प्रकार का आता है, तो देख लीजिए कुछ इसी प्रकार का आता है, ठीक है। और किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और ऐसे कौन-कौन से क्वेश्चन हैं जो बहुत ही महत्वपूर्ण हैं और कौन-कौन से ऐसे क्वेश्चन जो परीक्षा में बार-बार रिपीट हो रहे हैं, 2021 में भी आए, 22 में भी आए, 23 में आए, 24 में और आने वाले दिनों 24, 25, 26 में भी आएंगे। कुछ क्वेश्चन कॉमन होते हैं जो हमेशा रिपीट होते हैं, वो भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो चलिए बिना देरी को वीडियो को शुरू करते हैं। प्रूफ के तौर पे देख लीजिए, वर्ष आपका द्वितीय है, यानी कि वर्ष आपका द्वितीय यानी कि सेकेंड ईयर है, सेमेस्टर आपका थर्ड है और सब्जेक्ट सोशियोलॉजी है। प्रश्न पत्र यानी क्वेश्चन पेपर का नाम social change and social movement in India. 2 घंटे का समय मिलता है ज़्यादातर यूनिवर्सिटियों में, 75 का पूर्णांक होता है। सबसे पहले अतिलघु उत्तरीय क्वेश्चन आएंगे और ये आप कहेंगे कौन सी यूनिवर्सिटी का है फिर कौन सी यूनिवर्सिटी के लिए महत्वपूर्ण है, तो आपकी जानकारी के लिए बता दें, अगर आपका सब्जेक्ट सोशियोलॉजी यानी कि समाजशास्त्र है और प्रश्न पत्र का नाम social change and social movement in India है, तो ये भारत के सभी यूनिवर्सिटी व कॉलेज के स्टूडेंट के लिए महत्वपूर्ण है, ठीक है। ओके, ये प्रश्न पत्र मैच कर लीजिएगा बस। सबसे सबसे पहले खंड आ में आएंगे। खंड आ में आपको अतिलघु उत्तरीय क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। यहाँ पर कुछ दिशा निर्देश इनको पढ़ लीजिएगा, फिर क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, ठीक है। तो पहला प्रश्न है कि, अ, सामाजिक परिवर्तन क्या है। सामाजिक परिवर्तन सिंपल सा क्वेश्चन है और उत्तर भी सिंपल सा ही है, कोई हार्ड नहीं है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो सामाजिक परिवर्तन का सिंपल सा अर्थ है कि समाज में कुछ प्रथाएं हैं, कुछ मान्यताएं हैं, उसमें जब कोई परिवर्तन होता है तो उसको सामाजिक परिवर्तन कहते हैं, ठीक है। तो सिंपल शब्द में बोले, समाज के मानदंडों या आ, सामान्य प्रथाओं में परिवर्तन ही सामाजिक परिवर्तन है, ठीक है। कुछ रूल्स बनाए जाते हैं, कुछ मानदंड होते हैं, ठीक है, कुछ प्रथाएं होती हैं, जब उसमें परिवर्तन होता है तो वही सामाजिक परिवर्तन होता है। अगला क्वेश्चन की स्ट्रक्चर क्या है, तो संरचना का मतलब यही हुआ कि सामाजिक संरचना, ठीक है। तो सामाजिक संरचना हर चीज़ का जो स्ट्रक्चर होता है वो होता है, उसी तरह आ, समाज का भी एक स्ट्रक्चर है, ठीक है, उससे संबंधित क्वेश्चन है ये। तो समाज का भी एक स्ट्रक्चर यानी कि संरचना की गई है, तो उसी स्ट्रक्चर के अंतर्गत बहुत सारी जो रीतियाँ होती हैं, नीति होती हैं, जो नियम होते हैं, जो कानून होते हैं, समाज में रहने वाले जो योजनाएं होती हैं, समाज में रहने वाले जो सुविधाएं मिलती हैं, तो ये सब इसी के अंतर्गत आ जाता है, ठीक है। ओके, ध्यान रखेंगे। तो दोनों के दोनों बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। क्वेश्चन नोट भी करते चलिए, जो जो मैं आपको बताऊंगा नोट करिए, नोट करिए, दोनों नोट करिए। महा महा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जिसको वेरी वेरी टॉप कैटेगरी के क्वेश्चन बोलेंगे। अगला क्वेश्चन कि उद्विकास क्या, उद्विकास, एक आपने विकास नाम सुना होगा, एक है उद्विकास। तो उद्विकास का मतलब सुन लीजिए, उद्विकास का मतलब ये होता है कुछ संचित परिवर्तन जो पीढ़ी दर पीढ़ी हस्तांतरित होते हैं, वही होता है उद्विकास, ठीक है। तो ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार रिपीटेड है, आपकी भी यूनिवर्सिटी में फंसेगा, नोट कर लीजिए, प्रीवियस ईयर में कई बार पूछा जा चुका है दो हज़ार इक्कीस बाईस तेईस में। अगला क्वेश्चन एक हज़ार एक सौ परसेंट वाला है ही, विकास हंड्रेड परसेंट। विकास का मतलब होगा कि पहले से कुछ बेहतर, ठीक है, विकास मतलब डेवलपमेंट और अधिक डेवलपमेंट, ठीक है। तो सिंपल सा अर्थ इसका लिखेंगे कि विकास का मतलब पहले से और बेहतर और इंक्रीमेंट हुआ और उसमें कुछ नई चीज़ें आई, ठीक है। तो सिंपल सा इसका अर्थ लिखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न, नोट कर लीजिए। प्रगति का मतलब प्रोग्रेस करना, ठीक है, और भी अच्छी उन्नत करना अपने बिजनेस में, अपने देश की सुविधाएँ जो हैं उनमें योगदान देना, ठीक है, या फिर अपने बिजनेस में प्रगति करना, ठीक है। और विकास और प्रगति दोनों सिमिलर हैं, लेकिन दोनों का मतलब अलग-अलग है, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे, दोनों महत्वपूर्ण प्रश्न नोट कर लीजिए। सांस्कृतिक विलंबना, ठीक है, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, हमेशा तो नहीं आया है लेकिन कुछ परीक्षाओं में फंसा है। सांस्कृतिकरण जो कि फंसेगा फंसेगा, ठीक है, क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट नोट कर लीजिए, आएगा, ठीक है। इस वीडियो का बनाने का हमारा मेन उद्देश्य ये है कि दो चीज़ों के बारे में जानकारी खास करके होनी चाहिए। पहले तो आपको मॉडल पेपर पता होना चाहिए कैसे आएगा, ये जानकारी देना। दूसरा, ऐसे ऐसे कौन से क्वेश्चन जो परीक्षा में बार बार रिपीट हो रहे हैं उनकी जानकारी देना, ताकि उनको आप नोट कर सकें, ठीक है। बाकी हम इस वीडियो में आपको सिर्फ क्वेश्चन बता रहे हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट कि कौन से महत्वपूर्ण है, कौन से बार बार पूछे गए हैं। बाकी जो आंसर है हम नहीं बता रहे हैं, आंसर जो है वो हम आपको आने वाले दिनों में जो हमारी वीडियो आ जाएंगी उसमें क्वेश्चन होगा और उसका उत्तर भी होगा, वो पीडीएफ आपको नोट्स के तौर पे मिलेगी, ठीक है। ताकि अभी टाइम है एग्जाम को तो आप थोड़ा-थोड़ा एग्जाम की तैयारी करते रहें, इसलिए मैंने आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने का फैसला किया। और ये जो मैं क्वेश्चन बताऊँगा ये आपके लिए रामबाण साबित होंगे क्वेश्चन, ठीक है, मतलब कि पक्का फंसेंगे फंसेंगे। अगला क्वेश्चन है, सांस्कृतिकरण हो गया, सामाजिक आंदोलन। सामाजिक आंदोलन बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। समाज में बहुत सारी ऐसी कुरीतियाँ हैं, मतलब कि बहुत सारे ऐसे गलत काम हैं, बहुत सारे ऐसी चीज़ें हैं जिनसे हमारे समाज में रहने वाले इंसानों को कष्ट होता है, ठीक है, या फिर हमारे समाज में रहने वाले जो आदमी हैं उनको जो चीज़ की ज़रूरत वो नहीं मिल पाती, तब लोग उन सभी लोगों के द्वारा एक सामाजिक आंदोलन किया जाता है किसी चीज़ की पूर्ति के लिए या फिर किसी चीज़ की मांग के लिए, ठीक है, या फिर किसी चीज़ को हटाने के लिए, तो उसको हम सामाजिक आंदोलन कहेंगे। भाई आंदोलन तभी होता है जब हमारे समाज में रहने वाली कुछ कुरीतियाँ यानी कि बहुत गलत हो रहा है उसको सुधार के लिए, या फिर किस कोई चीज़ हमको चाहिए हमारे समाज के लोगों को वो नहीं मिल पा रही, इसलिए हम आंदोलन करते हैं, ठीक है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, हाई लेवल का है, नोट कर लीजिए, फंसेगा। वैश्वीकरण, वैश्वीकरण भी क्वेश्चन महत्वपूर्ण है लेकिन हमेशा नहीं फंसता है, तो आप इसे पढ़ भी सकते हैं, इसका उत्तर इग्नोर भी कर सकते हैं। श्रमिक आंदोलन यानी कि जो लेबर होते हैं, ठीक है, इनका आंदोलन होता है कि इनके लिए भी भाई बहुत सारी इनकी जो मतलब कि लेबर जो इनको एक दिहाड़ी मिलती है मजदूरी की, दो सौ रुपये तीन सौ रुपये, तो उसमें होता है क्या कि उसमें इंक्रीमेंट नहीं होता, मतलब कि जो मजदूरी वो बढ़ाई नहीं जाती, तब ये लोग आंदोलन करते हैं। ये फिर इनको रहने के लिए सुविधाएँ नहीं मिलती हैं, ठीक है, कहीं बाहर गए हैं शहर में, ठीक है, तो उसके लिए भी ये लोग आंदोलन करते हैं। रोज़गार नहीं मिल रहा, रोज़गार मिल रहा तो उसमें सैलरी कम मिल रही है, या फिर किसी भी कारणवश से उनको कुछ भी जो पॉलिसी है कंपनी की या फिर गवर्नमेंट की वो बताई गई हैं लेकिन बाद में वो नहीं दे रही हैं, तब आंदोलन करते हैं। तो ठीक है, कृषक आंदोलन और श्रमिक आंदोलन दोनों बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक्स हैं, इनके बारे में आपको जरूर पढ़ लेना। श्रमिक आंदोलन एक कृषक यानी जो किसान लोग होते हैं वो आंदोलन करते हैं, उनका भी कारण होता है, ठीक है। उनकी फसलें लागत ज़्यादा लगती है और अच्छे दाम पे फसल उनकी बिकती नहीं है, तो इस वजह से वो लोग आंदोलन करते हैं। साथ साथ में जब जो लागत है, जो खाद है, जो बहुत सारी यूरिया है, पोटास है, जो बहुत सारे अलग अलग केमिकल्स और खाद आती हैं, ठीक है, उनमें महंगाई हो जाती है, ठीक है, और वो काम भी नहीं करती हैं। इस तरह की समस्याएं जब आती हैं तो कृषक लोग, किसान लोग आंदोलन करते हैं, जो कि एक महत्वपूर्ण टॉपिक नोट कर लीजिए। उसके बाद आ जाएंगे खंडबा की ओर। यहाँ पर आपको लघु उत्तरीय क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। सेम टू सेम इसमें पूरी दिशा निर्देश दी गई, कितने क्वेश्चन करना है लघु उत्तरीय के, कितने शब्दों में उत्तर लिखना है हर एक प्रश्न का, उसके लिए कितने नंबर दिए जाएंगे, ये पूरी जानकारी यहाँ पर लिखी है। जैसे फोर क्वेश्चन करना है, एक सौ पचास शब्दों में प्रति प्रश्न का उत्तर देना है, प्रति प्रश्न का उत्तर देने के लिए देने पे आपको छः नंबर मिलेंगे, ठीक है। तो पहला प्रश्न है लघु उत्तरीय का कि सामाजिक परिवर्तन की परिभाषा। देखिए यही क्वेश्चन अभी आपको अति लघु उत्तरीय में क्वेश्चन पूछा गया था और वही सेम टू सेम ये भी क्वेश्चन है, ठीक है, लेकिन इसमें थोड़ा डिटेल में लिखना पड़ेगा। इसमें सामाजिक परिवर्तन की परिभाषा तो लिखनी पड़ेगी, साथ साथ में और भी क्वेश्चन आ गया है कि सामाजिक परिवर्तन की प्रमुख विशेषताएं, मतलब जब समाज में परिवर्तन होती है उसके उसमें कुछ विशेष होता है तभी वो परिवर्तन किया जाता है, ठीक है। जैसे कि कोई चीज़ मोबाइल मान लीजिए एग्जाम्पल के रूप में, मोबाइल पहले कीपैड चलते थे, ठीक है, उसके बाद स्मार्टफोन आए, तो भाई कीपैड जब मोबाइल थे, ठीक है, तो उसके काफ़ी दिन बाद स्मार्टफोन आए, तो स्मार्टफोन में कुछ अलग रहा होगा, कुछ विशेष रहा होगा, तभी वो परिवर्तन किया गया, तभी लोग छोटे मोबाइल छोड़कर बड़े मोबाइल में मर्ज हो गए। इसी तरह सामाजिक परिवर्तन की कुछ प्रमुख विशेषताएं हैं, उनके बारे में लिखना, प्लस सामाजिक परिवर्तन की परिभाषा लिखना। बहुत ही सिंपल सा, बहुत ही हार्ड लेवल का गारंटी वाला क्वेश्चन है, नोट कर लीजिए, फंसेगा पक्का। अगला क्वेश्चन है कि सामाजिक विकास से आप क्या समझते हैं, सामाजिक विकास की प्रमुख विशेषताएं बताइए। बहुत ही कॉमन प्रश्न है। सामाजिक विकास, समाज में बहुत सारी ऐसी सुविधाएं हैं, बहुत सारी ऐसी कंडीशंस हैं, बहुत सारी ऐसी ए, मतलब कि समस्याएं हैं जिनका निवारण करके, ठीक है, उसमें आगे बढ़ा जाता है। बहुत सारी समस्याएं हैं जिनको हटा के आगे बढ़ा जाता है। बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो पहले थी उसमें कुछ अच्छा नहीं हो रहा था या फिर वो वहीं पर ठप थी, अब उसमें और परिवर्तन हुआ और अच्छे से चीज़ें आई सामने, तो उसको कहा जाएगा सामाजिक विकास, ठीक है।
तो पहले आप लोगों को मालूम था कि कुएँ से पानी भरे जाते थे, फिर धीरे नल आया, ठीक है। अब देखिए पानी की सुविधाएँ भी गवर्नमेंट दे रही है हर एक घर में पाइपलाइन के माध्यम से। पहले लाइट नहीं थी, रोड अच्छी नहीं थी, तो ये सब क्या है, समाज में विकास हो रहा, ना कि सिर्फ एक ही क्षेत्र में। समाज का मतलब पूरा जिसमें इंसान रह रहा है और इंसान की जो आवश्यकताएँ हैं, इंसान की जो ज़रूरतें हैं, इंसान जिस चीज़ पे डिपेंड है, वो हर चीज़ समाज विकास, सामाजिक विकास के अंतर्गत आ जाएगा, ठीक है। नोट कर लीजिए, महत्वपूर्ण प्रश्न है, सामाजिक विकास की परिभाषा प्लस सामाजिक विकास की प्रमुख विशेषताएं। अगला क्वेश्चन है कि सामाजिक परिवर्तन में सूचना प्रौद्योगिकी की क्या भूमिका, मतलब कि समाज में जो परिवर्तन होते रहते हैं उसमें जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है, यानी कि जो आजकल टेक्नोलॉजी बढ़ रही है उसमें क्या योगदान है सूचना प्रौद्योगिकी का। मतलब कि समाज में जो परिवर्तन होते हैं उसमें जो ऑनलाइन के माध्यम से या फिर जो टेक्नोलॉजी बढ़ रही है इलेक्ट्रिक, उसमें क्या योगदान है सामाजिक परिवर्तन में सूचना प्रौद्योगिकी का। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, नोट कर लीजिए, फंसेगा पक्का। अगला प्रश्न है कि भारतीय समाज पर आधुनिकीकरण के प्रभाव की विवेचना कीजिए। तो सेम टू सेम क्वेश्चन आने की हंड्रेड परसेंट गारंटी नहीं है, कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन कि सामाजिक आंदोलन की परिभाषा दीजिए, सामाजिक आंदोलन की प्रकृति की विवेचना कीजिए। देखिए यही क्वेश्चन सामाजिक आंदोलन यहाँ तक इतना क्वेश्चन उत्तर उत्तर में ऊपर पूछा गया था, देखिए पूछा गया था ना, तो वही उत्तर वहाँ पर भी लिखिए, वही उत्तर यहाँ पर भी लिखिए, वहाँ भी नंबर मिलेंगे, यहाँ पर भी नंबर मिलेंगे, लेकिन यहाँ पर थोड़ा डिटेल, थोड़ा क्वेश्चन बड़ा है कि सामाजिक आंदोलन की जो प्रकृति है इसके बारे में भी आपको लिखना पड़ेगा, बस ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न है कि भारत में महिला आंदोलन पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। मतलब कि समाज में तो परिवर्तन होने के लिए आंदोलन किए जाते हैं, लेकिन भारत में जो महिलाएँ हैं, ठीक है, उन्होंने बहुत सारे आंदोलन किए हैं और भारत में महिला आंदोलन को लेकर बहुत सारी जो समस्याएँ हैं उसमें निवारण भी है और बहुत सारी समस्याएँ जो पेंडिंग ही रह गई। तो भारत में रहने वाली जो महिलाएँ हैं उन्होंने भी बहुत सारे आंदोलन किए। तो भाई आंदोलन जब भी करता है इंसान, मैं आपको बता दूँ, चाहे वो महिला हो या फिर पुरुष हो या फिर समाज में रहने वाले हर एक व्यक्ति, ठीक है। लेकिन यहाँ पर भारत में महिला आंदोलन की बात हो रही, तो महिला आंदोलन जब उनको सुविधाएँ नहीं मिलती हैं तब वो ज़्यादातर आंदोलन करती हैं या फिर उनका शोषण होता है तब वो करती हैं, या फिर उनको पुरुष की अपेक्षा कम सुविधाएँ या फिर कम जो फैसिलिटी है वो मिलती हैं तब ये आंदोलन होता है। नोट कर लीजिए, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। नेक्स्ट है कि एम एन श्रीनिवास के सांस्कृतिकरण की अवधारणा का वर्णन कीजिए। क्वेश्चन बहुत कम आता है तो आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मतलब कि अब आ गए हम खंड साकी और यहाँ पर आपको विस्तृत यानी कि दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। इसमें भी सेम टू सेम पूरी दिशा निर्देश दी गई हैं, कितने क्वेश्चन करना है, उसका आंसर कितने शब्दों में लिखना है, कितने ए, मतलब कि कितने क्वेश्चन करना है, कितने शब्दों में उत्तर लिखना है, कितने नंबर मिलेंगे, वो आपको जानकारी यहाँ पर लिखिए, पढ़ लीजिए।
तो फर्स्ट क्वेश्चन है दीर्घ उत्तरे का कि सामाजिक परिवर्तन के कारक बताइए, यानी कि factors of social change. Important question, हमेशा रिपीट नहीं हुआ लेकिन इंपॉर्टेंट है कि आ सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन भी महत्वपूर्ण है। देखिए ये क्वेश्चन आपका अतिलघु उत्तर में प्रगति यानी प्रोग्रेस और उद्विकास, ये दोनों क्वेश्चन ऊपर अतिलघु उत्तर में पूछे गए थे और सेम टू सेम वही क्वेश्चन यहाँ पर दीर्घ उत्तर में यानी कि विस्तृत उत्तर में पूछे गए। बस वहाँ पर अलग अलग परिभाषाएं लिखनी थी और यहाँ पर आपको दोनों में अंतर लिखना बस है वही। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, फंस गया तो अच्छी बात है, आपकी कम से कम फ्री कि कम से कम पंद्रह नंबर पक्के हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में दलित आंदोलन की प्रकृति एवं उद्देश्य बताइए। तो दलित यानी कि जो नीचे कटघरी के लोग हैं, ठीक है, जिनको आप लोग एस सी एस टी बोलते हैं, तो उन्होंने भी बहुत सारे अपने हक के लिए लड़ाई लड़ी है और उसके लिए आंदोलन की है, तो उसके बारे में लिखना है भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला कि मार्क्स के यानी कि कार्ल मार्क्स एक प्रमुख विद्वान हैं, समाजशास्त्री हैं, तो इनके सामाजिक परिवर्तन सिद्धांत क्या हैं उनके बारे में लिखना है, यही क्वेश्चन कर रहा कह रहा है बस। हालांकि क्वेश्चन तो ये कह रहा है कि मार्क्स के सामाजिक परिवर्तन सिद्धांत तो या फिर सिद्धांत का आलोचनात्मक मूल्यांकन कीजिए, लेकिन आपको कार्ल मार्क्स के सामाजिक परिवर्तन सिद्धांत के बारे में लिखना है, बस यही क्वेश्चन है। तो ये रहा पूरा का पूरा मॉडल पेपर, Question Paper। ऐसे ही आपकी परीक्षा में देखने को मिलेगा पेपर चार ही पाँच पेज का, और कुछ इसी प्रकार के क्वेश्चन आएंगे। मेरा माने या फिर हमारे हमारे बातों पे विश्वास करेंगे आप लोग तो पचहत्तर नंबर का जो पेपर होता है, ठीक है, अगर इस मॉडल पेपर में जितने भी क्वेश्चन दिए गए जो मैं आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत किया हूँ अभी, इसमें जितने भी क्वेश्चन दिए गए इन सभी का अगर आप अच्छे से उत्तर कर तैयार कर लेते हैं तो आपके कम से कम पैंतीस से पचास नंबर पक्के हो जाएंगे। पैंतीस से पचास नंबर पूरे क्वेश्चन का उत्तर तैयार कर लेते हैं तो जिस मॉडल पेपर में दिए गए। बाकी सब नहीं कर सकते तो जो जो मैंने खास करके बताए उनको तो आपको ज़रूर तैयार कर लेना, आपको बहुत हेल्प मिल जाएगी। और इन सभी का जो आंसर है अभी के लिए आप गूगल पे इंटरनेट के माध्यम से सर्च करके पढ़ सकते हैं। बाकी हमारी जब आने वाले दिनों में क्वेश्चन आंसर वाली सीरीज चलेगी तो उन सब वीडियो में आपको इन सभी प्रश्नों मिलेंगे और उसका उत्तर भी मिलेगा, ठीक है। तो बाकी कोई क्वेश्चन जरूर पूछिए। आपका अपना ही चैनल success2u तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं एक और नए वीडियो में। जय हिंद।